Hello and welcome to easy learning smart learning. आज हम सीखने जा रहे हैं एक्सेल के फार्मूला का बेसिक्स। एक्सेल में जो फार्मूला होता है उसे स्टार्ट किया जाता है इक्वल टू साइन के साथ। ये जो साइन होता है ये कुछ इस तरीके से दिखता है। प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में इसको हम असाइनमेंट ऑपरेटर के नाम से भी जानते हैं। मतलब जब आपको किसी चीज़ को कुछ असाइनमेंट देना हो, कुछ असाइन करना हो, तब भी इस सिंबल का यूज़ होता है। ये जो साइन है ये इक्वल टू का साइन है, ये आप यूज़ करेंगे कभी भी फार्मूला टाइप करना है। ध्यान रखिए कि जब भी आप फार्मूला टाइप करें तो ना कि आपको सेल पे ध्यान देना है, बल्कि आपको इस पर्टिकुलर लोकेशन जिसे हम एड्रेस बार या फार्मूला बार कहते हैं, इस जगह पे आपको ध्यान देना है। ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ पे टाइप करने में कई बार आपको डबल क्लिक करना पड़ता है, कभी फार्मूला का रेफरेंस इधर उधर हो सकता है। तो सबसे पहले आप फार्मूला डालने के पहले ये ध्यान रखें कि आप फार्मूला को सेल पे नहीं बल्कि फार्मूला बार में टाइप कर रहे हैं। तो सबसे पहला फार्मूला हम two plus two is equal to four करना सीखेंगे। जैसे यहाँ पे टू लिखा है और यहाँ पे भी टू लिखा है। अगर आपको इन दोनों को ऐड करके यहाँ पे फोर करना है तो कैसे करेंगे, इस बेसिक ऑपरेशन से अपन शुरू करते हैं। तो अभी मैं आपको कोई फंक्शन नहीं बता रहा हूँ, जस्ट फार्मूला को पुट करना सिखा रहा हूँ। इस फार्मूले को पुट करने के लिए आप सबसे पहले लोकेशन सेलेक्ट कर लीजिए। इसका एड्रेस आपको यहाँ पे दिख रहा होगा डी वन, और यहाँ पे फार्मूला बार में हम इसके लिए और इसके लिए फार्मूला ऐड करेंगे। तो आप यहाँ पे क्लिक करिए, इक्वल टू का साइन लगाइए। इसके बाद आपको टाइप करना है बी टू। अब ये बी टू क्या है, तो बी टू जो है वो इस सेल का एड्रेस है। अब देखिए नीचे आ रहा है, तो हमें यहाँ पे टाइप करके इसे एडिट करना है, बी वन कर देना है। बी वन करने के बाद में आप बी वन को किसके साथ ऐड करना चाहते हैं, सी वन के साथ। तो यहाँ पे आप टाइप करेंगे सी वन। तो is equal to लगाना ज़रूरी है। अगर आप is equal to नहीं लगाएंगे तो मैं आपको क्या होगा वो भी बता देता हूँ। देखिए अगर आप यहाँ पे इक्वल टू साइन को नहीं लगाएंगे तो ये आपको खुद जो आपने टेक्स्ट लिखा है इसको ये टेक्स्ट समझेगा। अब टेक्स्ट में और फार्मूला में यही डिफरेंस होता है कि अगर आपको किसी चीज़ को फार्मूला बनाना है तो उसको लिखने की एक तरतीब होती है, लिखने का एक सिंटैक्स होता है। वो तरतीब, वो सिंटैक्स बनाने के लिए ही हम यहाँ पे इक्वल टू साइन का इस्तेमाल करते हैं। इसके बाद में इसका बेनिफिट क्या है कि आप यहाँ पे आप कोई भी वैल्यूज़ डालिए, से फॉर एग्जांपल जितनी भी रैंडम वैल्यूज़ आप यहाँ पे लेना चाहते हैं ले लीजिए। सिमिलरली नेक्स्ट कॉलम पे भी आप कुछ रैंडम वैल्यू ले लीजिए। अब अगर आप इनको डायरेक्टली ऐड करके देखना चाहते हैं तो आपको केवल यहाँ पे इस सेल का सिलेक्शन करना है। फिल हैंडल का इस्तेमाल करते हुए आप जैसे ही इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे आपके सभी के टोटल, जैसे two plus two is equal to four था तो ये twenty one plus eleven is equal to thirty two and so on, इस तरीके से आपका कैलकुलेशन हो जाएगा। तो उम्मीद है आपको ये पहला जो बिगिनिंग है इंट्रोडक्शन का वो आपको समझ में आया होगा। तो आज हम MasteringExcel formula का पहला वीडियो सीख रहे हैं, जिसमें हम ये सीखेंगे कि फार्मूला हम कैसे बनाते हैं। तो अब हम देखेंगे कि फार्मूला को बनाने के समय जितने भी हमारे एक्सेल के फंक्शंस हैं उनमें जो बेसिक फंक्शंस हैं जिसका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है उसको कैसे इस्तेमाल करते हैं।
तो इसमें सबसे पहला सीरीज़ आता है आपका, जैसे मेरे को यहाँ पे इस पूरे कॉलम का सम चाहिए, ये आपको पूरे रो के वैल्यूज़ का अगर टोटल करना है तो आप सबसे पहले उस पर्टिकुलर सेल की रेंज को सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पे ऑटो सम नाम का बटन होता है, ये आपको दिख रहा होगा। तो ये सम फंक्शन पे क्लिक करते ही साथ ये आपके होम वाले टैब में ही रहता है, आप इसको तो क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आपका पूरा सम आ जाएगा। अब आप देखें, यहाँ से भी सीख सकते हैं कि यहाँ पे आप फार्मूला बार में देखेंगे कि यहाँ पे लिखा हुआ है इज इक्वल टू सम और यहाँ पे रेंज लिखी हुई है जिसकी आपको टोटल करनी थी। तो आप चाहें तो इस पूरी रेंज को चेंज करके, मतलब अगर आपको इन सब का टोटल चाहिए तो भी लिख सकते हैं, और आपको अगर देखना हो कि इन पूरी वैल्यूज़ का एवरेज कितना है तो स्टेटस बार में भी आप देखेंगे यहाँ पे उसका एवरेज दिखा रहा है, यहाँ पे कितने नंबर ऑफ सेल्स हैं उसकी काउंटिंग दिखा रहा है, टोटल 15 सेल्स हैं, और यहाँ पे इस पूरे का टोटल यहाँ पे आपको दिखा रहा है। तो नॉर्मली हमको कभी कॉलम की या कभी रो की टोटल करने की आवश्यकता होती है। अब जैसे मुझे अगर रोज़ की टोटलिंग करनी है तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, फार्मूला अगर आपको मैनुअली ऐड करना है तो इक्वल टू साइन लगाएंगे, सबसे पहले सम लिखेंगे, लिखने के बाद आपको रेंज सेलेक्ट करनी है बी फाइव से लेके बी सॉरी डी फाइव तक। इसके बाद में आपको ओके कर देना है, आपका जो कैलकुलेशन है यहाँ से लेके यहाँ तक का टोटल आपको दिख जाएगा। तो ये तो भाई पहले से हमने टोटल करके रखा था, जाहिर सी बात है अब अगर आप इसमें कोई भी चेंजेस करेंगे तो वो चेंजेस आपको यहाँ पे भी अपीयर होने लगेगा। सिमिलरली आपने यहाँ पे देखा, यहाँ पे मैंने वैल्यू चेंज की तो इस जगह पे भी 210 आ गया है। तो इस तरीके से हम एक्सेल के फार्मूला मतलब सम को इस तरीके से यूज़ करते हैं। दूसरी एक बात ये भी बताना चाहूँगा मैं कि अगर आपको किसी भी जगह पे सम करना हो तो आप इक्वल टू लगाइए और लगाने के बाद में ब्रैकेट पे आपको केवल सेल की एड्रेस देनी है यहाँ पे। जैसे आप यहाँ पे अगर किसी इंडिविजुअल सेल को ऐड करना चाहते हैं, से for example B two comma C three comma D four, तो ये देखिए तीनों इंडिविजुअल सेल्स हैं। इन तीनों को अगर सेपरेटली अगर आपको ऐड करना हो तो आप इसे एक मैट्रिक्स समझिए, मैट्रिक्स के डिफरेंट एलिमेंट्स को, जैसे मैथमेटिक्स में मैट्रिक्स होता है उसी तरीके से आप इसके किसी भी सेल के एड्रेस को यहाँ पे टाइप करिए और एंटर प्रेस करिए, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि इसका जो रिजल्ट है वो 40 आ गया। Twenty one plus two plus seventy is equal to forty. आप जब भी फार्मूला इसको देखेंगे यहाँ पे आपको दिखता रहेगा। तो ये आप हमेशा ध्यान रखिए कि जब भी आप सेल पे फार्मूला टाइप करें तो ऑब्वियस सी बात है हमारा ध्यान सेल पे ही जाएगा, लेकिन एक्चुअली में हम सेल में फार्मूला टाइप नहीं कर रहे होते हैं, हम फार्मूला बार में एक्चुअली जो फार्मूला है उसको पुट कर रहे होते हैं। अब सम में इसके अलावा और कोई जानकारी अगर आपको पूछनी हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछिए, तो मैं आपका जवाब उसको नेक्स्ट वीडियो में ऐड करते हुए ज़रूर बताऊंगा। तो ये हो गया आपका सबसे पहला सम फार्मूले को कैसे यूज़ कर रहे हैं। नेक्स्ट आपका फार्मूला आता है एवरेज फार्मूला। सम के बाद में हम सीखेंगे एवरेज। एवरेज के लिए एवरेज अगर आपको निकालना हो तो जैसे ये एक सीरीज़ है, इसका मुझे एवरेज निकालना हो तो अगेन आपको इक्वल टू साइन लगाना है और यहाँ पे लिखना है A V E R A G E, this is the spelling of average और स्पेलिंग इसमें हंड्रेड परसेंट करेक्ट होना चाहिए। आप अगर अपने मन से करेंगे, कोई भी नया स्पेलिंग लिखेंगे तो ये काम नहीं आने वाला, क्योंकि ये सारे फंक्शंस जो हैं ये पहले से बने बनाए हैं एक्सेल के और आपको इसकी स्पेलिंग सही से लिखनी पड़ेगी। इसके बाद में आप डबल कोटेशन मार्क लगाइए और अगेन आपको अगर रेंज सेलेक्ट करनी हो तो आप माउस से भी रेंज को सिलेक्शन कर सकते हैं। आप यहाँ से जाइए और इस पूरी रेंज को सेलेक्ट करिए और एंटर की प्रेस करिए। तो हम सी वन से लेके सी फाइव तक की रेंज सेलेक्ट किए हैं। इन सभी का जो एवरेज आता है वो आता है थ्री पॉइंट सिक्स। तो आप देखेंगे कि इसका अगर सम मैं यहाँ पे लिखना चाहूँ तो आप ऑटो सम का इस्तेमाल करते हुए ऑटोमेटिकली इसका सम निकाल सकते हैं। इसका सम है एटीन और इसका एवरेज है थ्री पॉइंट सिक्स। तो इस तरीके से सम और एवरेज निकाला जाता है। नॉर्मली शॉर्ट में हम जो एवरेज होता है उसको ऐसे लिखते हैं, तो बेहतर है इसको मैं पूरा लिख देता हूँ एवरेज। एवरेज के बाद में हमारा जो नेक्स्ट फंक्शन है आज का वो है मिन और मैक्स फंक्शन, और लास्ट में हम सीखेंगे काउंट फंक्शन। तो मैं यहाँ पे नोट कर देता हूँ मिन, मैक्स एंड काउंट। तो ये मिन मैक्स जो है ये सबसे मिनिमम वैल्यू आपको देगा किसी रेंज में से, और मैक्स जो है वो आपको सबसे बड़ी वैल्यू देगा। इसका यूज़ करने के लिए बहुत ही सिंपल है, इज इक्वल टू साइन लगाएं, मैक्स लिखें, ब्रैकेट ओपन करें और आपको रेंज सेलेक्ट करना है। यहाँ से रेंज सेलेक्ट करते ही साथ आपके पास में जो सबसे बड़ी वैल्यू है इस पूरी रेंज में वो आपको मिल जाएगी। सिमिलरली इस फॉर्मूले को कॉपी कर दें, कॉपी करने के बाद में यहाँ पे मैक्स लिखा हुआ है, इस मैक्स की जगह आप क्या कर दें, मिन कर दें, तो जो सबसे मिनिमम वैल्यू है वो आपको मिल जाएगी। अब यहाँ पे मिनिमम फिफ्टीन बता रहा है क्योंकि ये बी टू से लेके बी सिक्स तक रेंज सेलेक्ट किया है। तो आप रेंज को यहाँ से बढ़ा लें तो आपको जो सबसे छोटी वैल्यू है वो भी यहाँ पे मिल जाएगी। तो आप यहाँ पे हेडिंग अब दे सकते हैं मैक्स वैल्यू, और यहाँ पे आप देख सकते हैं मिन वैल्यू। तो इस तरीके से आपका जो पूरा का पूरा रेंज का मिनिमम और मैक्सिमम आप निकाल सकते हैं। अब आपको देखना है कि आपकी काउंटिंग, ये जो काउंट फंक्शन है इसका कैसे इस्तेमाल करना है। तो काउंट फंक्शन के लिए सिंपली आपको यहाँ लिखना है काउंट, काउंट लिखने के बाद इक्वल टू का साइन लगाना है और लगाने के बाद में आपको रेंज सेलेक्ट करनी है। इस रेंज को सेलेक्ट करने करते ही साथ आपको यहाँ पे जो सबसे मतलब टोटल हमारे पास में कितनी वैल्यूज़ हैं वो काउंटिंग हो जाएगी। अब कुछ ट्रिक्स हैं जो मैं आपको बताऊंगा और इसको आपको ध्यान पे रखना है। सबसे पहले ट्रिक ये कि जब भी आप किसी सेल पे किसी भी चीज़ को एडिट करना चाहते हैं तो माउस का यूज़ ना करें। माउस से आप बेहतर है कीबोर्ड का यूज़ करें और कीबोर्ड से जाने के बाद आप जो एफ टू बटन होती है, अगर आपको एडिटिंग करनी है तो use F two button. F two आप जैसे ही दबाएंगे तो आपका जो पर्टिकुलर काम है वो हो जाएगा। तो यहाँ पे आप F2 दबाइए और इसी के साथ आप देखेंगे कि यहाँ पे आप एडिटिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप आज का लेक्चर ख़त्म कर सकते हैं। और माउस से डबल क्लिक करने से क्या होता है, आप एडिटिंग करेंगे तो कीबोर्ड कभी-कभी आपका, जैसे मैं यहाँ से राइट एरो की दबाऊंगा या लेफ्ट एरो की दबाऊंगा तो वो मूव हो जाता है, लेकिन अगर आप F2 दबा के करेंगे तो आपकी जो एडिटिंग है वो बहुत ही प्रिसाइज होगी। ये एक्चुअली मैं फार्मूला बार लेवल से आपको एडिटिंग करने की अनुमति देता है। तो आज के लेक्चर में केवल इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में इसमें आपको और क्या क्या ऐड करना है मुझे कमेंट बॉक्स पे ज़रूर बताइए। फिर आगे बढ़ेंगे अपन। Thank you very much, see on the next video.